Hello ji, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सब ठीक होंगे। गुड मॉर्निंग। तो आज उठे थे सुबह पाँच बजे। सबसे पहले पूजा पाँच बजे गई अपना वॉक करने के लिए। वो सुबह जाती है वॉक के लिए क्योंकि उसे वेट लॉस करना है और उसे पीसीडीओ है, तो उसके लिए वो सैर पे जाती है। उसके बाद जी यहाँ पर मैं भी आ गई थी उसके साथ। वो अभी जस्ट वापस आई थी, अभी वो आटा गूंद रही थी, तो मैंने सोचा चलो मैं अपना पानी वगैरह गर्म कर लेती हूँ पीने के लिए। और मैं भी आजकल अपना लेमन गर्म पानी पीने लगी हूँ, उसमें लेमन डालकर वेट लॉस के लिए अच्छा होता है क्योंकि टमी बहुत ज़्यादा हो जाता है और सर्दियों में हम बहुत ज़्यादा ऑयली खाते हैं, पराठे खाते हैं तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, तो उसकी वजह से वेट भी बहुत ज़्यादा गेन हो जाता है। तो हमने सोचा सोचा सॉरी गाइस, हमने सोचा खाते तो हैं ही, साथ के साथ हम अपना वेट का भी ध्यान रखें। तो यहाँ पर जी मेरा पानी गर्म हो गया है और उसमें मैं डालूँगी काट कर आधा लेमन गर्म पानी में, और आप चाहें तो शहद भी डाल सकते हैं अगर आप भी वेट लॉस करना चाहते हैं। तो बहुत सारी ऐसे सुबह मॉर्निंग ड्रिंक आते हैं गाइस, आप वेट लॉस उससे कर सकते हैं। सिनेमन टी ले सकते हैं, जीरा पा, पानी ले सकते हैं, मतलब सौंफ का पानी ले सकते हैं। ये सभी ना वेट लॉस के लिए अच्छे होते हैं और मुझे लेमन का पानी अच्छा लगता है तो मैं वही ले लेती हूँ। उसके बाद जी मैंने साथ के साथ चाय रख दी है क्योंकि प्रीत को जाना है स्कूल, वो भी उठ गया है, अभी फ्रेश होने के लिए गया है। तो आज बहुत ज़्यादा ठंड है, काफ़ी बादल हो रखे हैं बाहर भी, तो हल्की सी बारिश भी हो रही थी, तो उसी वजह से मैंने अपना कोटी वेयर कर लिया क्योंकि ठंडी बहुत ज़्यादा हो गई है अभी, मौसम काफ़ी एकदम से चेंज हो गया है, तो इसलिए अभी हम लोग रजाई वगैरह लेने लग गए हैं। पहले हम लोग कंबल ही लेते थे। थोड़ा सा मैंने अदरक भी कूट कर डाल दिया है चाय में, उसमें टेस्ट अच्छा आता है और गले के लिए भी सही रहता है। उसके बाद जी फटाफट से मैं अपना इतने में मेरा जो गर्म पानी है मैंने रख दिया है। उससे पहले मैंने सोचा कंबल वगैरह जोड़ कर मैं सारे अपना रख देती हूँ, फिर मैं अपना गर्म पानी पी लूँगी। उसके बाद बाकी के जी काम स्टार्ट करेंगे। तो बस जी उसके बाद मैंने रजाई वगैरह जोड़ कर रख दी है और मैं ये कपड़े जितने भी फैले हुए हैं, क्योंकि पानी था ना जो ज़्यादा गर्म हो गया था तो मैंने इसलिए उसको रख दिया है। आप सामने देख सकते हो बेड पर पड़ा है। तो मैंने सोचा थोड़ा सा सही हो जाएगा पीने के लिए, फिर मैं पी लूँगी इसे। इतने में मैं वेली थी तो मेरे पास टाइम था, तो मैंने सोचा मैं ये कपड़े वगैरह सही कर देती हूँ, सारी सेटिंग कर देती हूँ, तो जल्दी काम हो जाएगा। तो बस जी उसके बाद मैंने बेडशीट वगैरह सही करा और जो भी कपड़े इधर उधर फैले हुए थे वो सब सही करे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये गद्दे भी हमारे ख़राब हो चुके हैं, न्यू लेकर आने वाले हो गए हैं। सोच रहे थे न्यू बेड लेकर आएंगे बट अभी रुक गए हैं कि चलो देखते हैं, क्योंकि ये बेड है ना जो थोड़े से नीचे से ख़राब हो चुके हैं, तो मम्मी बोल रहे थे इन्हीं को सही करा लेते हैं, बट मैंने सोचा न्यू लेकर आते हैं। बाकी चलो देखते हैं क्या करना है, कैसे क्या होगा।
तो यहाँ पर मैं पर्दे बंद कर रही हूँ क्योंकि धूप तो है नहीं थी, तो ठंडी ठंडी हवा अंदर आ रही थी। तो बस जी उसके बाद जी ये कल हम मंडी गए थे रात को, तो सब्जियाँ लेकर आए थे, बस ऐसे टेबल पर रख रखी हैं, अभी इनको भी रखना है। तो उसके बाद प्रीत आप देख सकते हैं, उसको मैं बोल रही थी कि मुझे बेडशीट सही करने दे, उसके बाद तू बैठ जाना। तो अभी तो हम लोगों ने ना सभी ने अपना रूटीन बना लिया है सुबह जल्दी उठने का, क्योंकि सुबह जल्दी उठकर सबसे मतलब जल्दी उठते हैं ना तो सबसे अच्छा रहता है, क्योंकि सारे काम टाइम सर हो जाते हैं और ब्रेकफास्ट भी टाइम सर हो जाता है। अदरवाइज़ लेट उठने की वजह से ब्रेकफास्ट भी लेट हो जाता है, तो सारा शेड्यूल ख़राब हो जाता है। तो मम्मी भी ब्रेकफास्ट कर रहे हैं। उसके बाद जी मैंने सब्जियां रख दी थी, तो बस उसके बाद हम लोग किचन में आ गए थे। तो यहाँ पर मैं अपना चाय ले रही थी क्योंकि मुझे एक घंटा हो गया था पानी पिए हुए, तो मैं एक घंटा आधे घंटे में अपना उसके बाद ब्रेकफास्ट कर लेती हूँ। तो ब्रेकफास्ट में मैंने चाय लिया, दो ब्रेड लिए, बस मैं इतना ही ब्रेकफास्ट करूँगी। उसके बाद जी पूजा ने मशीन भी लगा दी थी क्योंकि कपड़े बहुत ज़्यादा हो गए थे। अभी मौसम ख़राब की वजह से डेली कपड़े चेंज करते हैं तो धोना होना पड़ता है, धोने पड़ते हैं। और आपको पता है सर्दी के कपड़े जल्दी सूखते भी नहीं हैं, तो हमने सोचा सुबह सुबह ही लगा देते हैं मशीन क्योंकि काफ़ी कपड़े थे। तो अभी धूप अभी तो निकली नहीं है, देखते हैं क्या पता धूप निकल जाए, तो हमने सोचा धो कर रख देते हैं, अपने आप सूखते रहेंगे। तो पूजा मशीन में कपड़े धो रही है, तो मैं इधर आ गई थी अपना झाड़ू वगैरह लगाने के लिए। हमने सोचा झाड़ू वगैरह का सारा काम निपटा देते हैं फटाफट से, तो सोच रहे थे आज राशन लेकर भी आएंगे, बाकी देखते हैं क्या होता है। फ़िलहाल तो अभी कुछ सोचा नहीं है क्योंकि कुछ भी सोच कर प्लानिंग नहीं करी है आज, बस उठे ऐसे ही, जो भी रूटीन था जो भी बस होता गया हम करते चले गए। तो बस आप लोग ना, आपको कुछ सोचना नहीं है, आपको बस जैसा जो आए आपके मन में, आपके मतलब जैसा आपको सही लगे आप वैसा करो। तो कभी भी हमको ऐसा नहीं सोचना चाहिए, मतलब दिमाग में ये चीज़ रखनी नहीं चाहिए कि करें ना करें, बस जो भी आपके मन में आता है, हाथ में आए, आप करते जाओ। कुछ भी आपको सोचने की समझने की ज़रूरत नहीं है। तो बस जी हम भी ऐसा ही है, कुछ भी सोचते समझते सोच कर प्लानिंग कर कर कुछ भी नहीं करते हैं, बस जैसा जो होता है हम कर लेते हैं। हाँ मतलब रात को सोचते ज़रूर हैं कि कल उठना है जल्दी, ये करना है वो करना है, बट हाँ फिर सुबह उठते हैं जब ये नहीं होता कि हाँ अब उठे हैं तो चलो चलो, मतलब एक प्रेशर जा नहीं रखते हैं दिमाग में, बस ऐसा होता है कि जिसके हाथ में जो काम आया ना वो कर लिया। तो बस जी उसके बाद कपड़े धुल चुके थे, पूजा ने कपड़े छत पर लगाने के लिए आ गई थी सूखने के लिए। आप देख सकते हैं मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब है, तो बिल्कुल भी धूप नहीं है, बट हम लोगों ने इसको कपड़ों को स्पिन कर दिया है, तो अपने आप कपड़े कपड़े जो हैं सूखते जाएंगे, क्योंकि स्पिन करने से काफ़ी ज़्यादा ड्राई कपड़े हो जाते हैं, सूख जाते हैं। तो बस थोड़ी सी हवा ही लगानी होती है, तो धूप का चलो कोई बात नहीं है, फिर भी कपड़े तो सूख ही जाएंगे। तो यहाँ पर कपड़े जो है हमने लगा दिए हैं। उसके बाद जी सारे काम हो चुके थे, अभी पोछा रह गया है तो पोछा लगाएंगे अभी।
तो यहाँ पर जी हम नहा धो कर आ चुके थे मार्केट, थोड़ा सा काम था। तो यहाँ पर क्या हुआ, हमारा स्कूटी था जो पंचर हो गया, तो अभी हम स्कूटी वाली शॉप पर रुके हैं, पंचर लगवा रहे हैं। स्कूट स्कूटी का जो हवा था सारा ही निकल चुका टायर का, आप देख सकते हैं सामने। तो अभी भैया जो हैं पंचर लगा रहे हैं स्कूटी पर। तो यहाँ पर हमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लग गया था, एक घंटा लग गया था, क्योंकि पहले भी वो किसी और का काम कर रहे थे। उसके बाद जी हमें भूख लगी, हम आ गए थे पकौड़ों वाली शॉप पर। पूजा बोली पकौड़े खाते हैं गर्मा गर्म, तो हमने यहाँ पर मिक्स पकौड़े खाए चाय के साथ, जो कि बहुत ही ज़्यादा यम्मी थे। तो बस जी हम लोग वो ही कर रहे हैं, आप देख सकते हैं। और इतना ठंडे ठंडे मौसम में गर्मा गर्म पकौड़े मिल जाएं तो और क्या चाहिए। तो पकौड़े भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे लग रहे थे खाने में, टेस्टी लग रहे थे। और बस हमने चाय पी, पकौड़े खाए, उसके बाद जी हम चले जाएंगे घर। तो यहाँ पर जी हम घर आ चुके हैं। घर आने के बाद कपड़े वगैरह चेंज करने के बाद मैं यहाँ पर लगी हूँ पालक को संवारने के लिए, पालक काटने के लिए, क्योंकि आज बनेगा पालक पनीर। तो प्रीत को, मम्मी को बहुत ज़्यादा पसंद है, तो मैंने सोचा चलो दोपहर के लंच की मैं तैयारी कर देती हूँ। तो मैं यहाँ पर चाकू के साथ ही काट रही हूँ। हमारे पास जो आता है ना वो काटने के लिए दाती बोलते हैं उसको, वो नहीं है, और अगर होता भी तो भी कोई फ़ायदा नहीं था, क्योंकि मुझे उससे काटना नहीं आता है। तो मैं चाकू से ही यहाँ पर आप देख सकते हो काट रही हूँ। तो बस जी उसके बाद मैंने यहाँ पर दूध वाला आज भैया जो था लेट आया था, तो मैं अभी यहाँ पर दूध गर्म करने के लिए रख रही हूँ। और मम्मी और पूजा थोड़ा सा गए हैं दवाई लेने के लिए डॉक्टर के पास, तो मम्मी की मेडिसिन थी जो ख़त्म हो चुकी थी। तो मैंने सोचा इतने में मैं लंच की तैयारी कर देती हूँ, क्योंकि प्रीत के भी आने का टाइम हो जाएगा, क्योंकि मार्केट में काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया और स्कूटी ख़राब होने की वजह से हम लोग राशन भी नहीं लेकर आए हैं, तो अब कल लेकर आएंगे राशन। तो यहाँ पर मैंने पालक सब काट दिया है, धोकर मैं अभी कुकर में चढ़ाने लगी हूँ पालक को। बस एक तीन से चार सीटियों में पालक बन जाएगी। अभी फ़िलहाल पानी पानी में मैं पालक ऐसे ऐसे ही डाल रही हूँ। पालक को जैसे साग बनाते हैं वैसे मैं उबाल दूँगी। जब पालक पक जाएगा उसके बाद इसको हम तड़का लगा देंगे, जो भी आप मसाले वगैरह डालते हो अपने हिसाब से डाल सकते हो। तो I hope guys कि आज का ये ब्लॉग आपको अच्छा लगा होगा। अगर ज़रा सा भी अच्छा लगा हो तो ब्लॉग को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। तो अभी मैं इस ब्लॉग को करती हूँ यहीं पर एंड, क्योंकि ब्लॉग हो जाएगा बहुत ज़्यादा लंबा। तो अब मैं मिलूँगी आपको किसी नए ब्लॉग में। तो ख्याल रखिएगा अपना गाइस, और मुझे एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करिएगा कि आपको कैसे लग रहे हैं मेरे ब्लॉग। Bye guys.